हेलो दोस्तो, स्वागत अब सभी का एक और नए वीडियो में आज की इस वीडियो में हम अपनी एक हिंदी वीडियो को इंग्लिश में डब करेंगे वो भी AI का यूज करके वीडियो शुरू करने से पहले आप ये वीडियो देख लीजिए जो की पहले तो हिंदी में थी लेकिन बात में मैंने इसको AI का यूज करके डब किया था तो विदा उट है नी डीले, लेट्स गिट स्टार्ट इस तरह की वीडियो को इंग्लिश में डब करने के लिए सबसे पहले आपको आज आना है 11 Labs में तो हम अपने ब्राउजर पे सर्च कर देते हैं 11 Labs हाला कि आप लोगोंने कई बार 11 Labs को यूज करना मेरे चैनल पे सीखा है लेकिन ये 11 Labs का एक नया फीचर है तो हम क्लिक कर देते हैं इस पहली वेबसाइट पे दोस्तों यहां पे आपको इस पीस सिंथेसिस प्रोजेक्ट डबिंग वाइस लैब वाइस लैबरेरी हिस्ट्री रिसोर्स जैसे ऑप्शन दिख रहे हैं लेकिन एक ऑप्शन यहां पे नया एड हुआ है जो की है डबिंग तो इसको यूज करने के लिए सबसे पहले हम क्ल पे यहां पे मैं अपने प्रोजेक्ट का नाम लिख देता हूं फॉर इजामपल न्यू डब वीडियो दिन दोस्तों मेरी सोर्स लैंग्वेज रहेगी हिंदी और टार्गेट लैंग्वेज मेरी रहेगी इंगलिश अब दोस्तों यहां पे आप अपनी अप्टू 45 मिनिट इसकी वीडियो अप्लोड कर सकते हो जिसका मैक्समम साइज हो सकता है 100 MB तो यह मैं ना करके मैं अपनी यूट्यूब वीडियो का लिंक यहां पे पेस्ट करूंगा लेकिन यह एरर शो कर रहा है तो इसको मैं हटा के अधर यूर्यल में पेस्ट करके देखता हूं दोस्तों फाइनली हमारी वीडियो डव हो चुकी है तो हम इसको डाउनलोड कर लेते हैं यहाँ पे क्लिक करके एंड इस डाउनलोडिग if you don't have an expensive microphone or let's say you don't have a microphone at all and still you want to record professional audio using your mobile so you have come to the right place तो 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 देखा आपने कैसे मेरी वीडियो थो की इंडी में थी पहले वो इंग्लिस में पूरी तरीटिसने डव हो चुकी है अगर आप इस वीडियो को पूरा आउटपुट देखना चाहते हो तो इसका लेक बिस्विट्रम ने देदो रहा वैसे उसको कि आप जानते हो कि AI पे यूस करती कैसे आप एक पूरी की पूरी एनिमेंटेड वीडियो बना सकते हो अगर नहीं तो लेप आप इस वीडियो पे ज़रू किक करीं और ये वीडियो इंफॉर्मेट्री लगाओ तो लाइक करीं कॉमेंट परीं चैनको ज़रू सब्च्ट्रेक्ट परीं वीड़ पार्ट आप में जननी थैंकी सो मस्ट वाची